अगर दोस्तों आप भी dhan app में Stop Loss लगाना चाहते हो और आप जानना चाहते हो कि dhan app में Stop Loss कैसे लगाया जाता है, तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है, क्योंकि देखो आज के इस वीडियो में मैंने आपको पूरी डिटेल में बताया है कि आप dhan app में Stop Loss कैसे लगा सकते हो। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले नीचे आ जाते हैं और यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी पे आएंगे और यहाँ पर क्या करते ऑप्शन चेन पे आ जाएंगे। अब मैं यहाँ पर एक पोजीशन बनाता हूँ कॉल का और उस पोजीशन के ऊपर आपको मैं Stop Loss लगा के दिखाता हूँ। तो सिंपल से ये वाला कॉल लेंगे और यहाँ पर बाय पे क्लिक करेंगे और एक लॉट लेंगे। यहाँ पर मुझे उन्नीस सौ का गिर रहा है, ओके। यहाँ पर बाय करेंगे मार्केट प्राइस पे। तो अभी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर मैंने बाय कर लिया है। अभी इस पर Stop Loss लगाना है। तो यहाँ पर ऊपर देख सकते हो यहाँ पर पोजीशन है, इसके ऊपर आ जाएंगे और आने के बाद देख सकते हो अभी हमें बीस रुपये का प्रॉफिट और सत्रह सोलह मतलब प्रॉफिट ऑन लॉस चल रहा है इस पोजीशन में। तो अभी आपको Stop Loss लगाने के लिए इस पोजीशन के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पर अपना बाइंग प्राइस पता होना चाहिए, जैसे कि मेरा जो बाइंग प्राइस है ना वो है सेवेंटी सेवन रुपीज़ का, और अभी देखो ये जो चल रहा है ना सेवेंटी नाइन रुपीज़ और सेवेंटी एट रुपीज़ पे चल रहा है। तो अभी हम क्या करेंगे, इस पर Stop Loss लगाएंगे। ऊपर आपको Stop Loss का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर ऐड के ऊपर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर आपको लिमिट प्राइस बोलेगा और टारगेट प्राइस बोलेगा। तो हम क्या करते हैं, यहाँ से पहले इनको इरेज कर देते हैं। आपको दोनों साइड की प्राइस को इरेज कर देना है। उसके बाद लिमिट प्राइस पे आना है और यहाँ पर आप जितने का भी Stop Loss लगाना चाहते हैं उतना अमाउंट यहाँ पर आपको डालना है। अभी मैंने यहाँ पर सेवेंटी सेवन रुपीज़ में परचेस किया था, तो मैं सेवेंटी फाइव डाल दूंगा और नीचे भी आपको सेवेंटी फाइव ही डालना है और यहाँ पर पॉइंट डालेंगे, उसके बाद जीरो फाइव डालेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पर हमने अमाउंट सिलेक्ट कर लिया है। तो नीचे आपको सेल का ऑप्शन मिलता है, सेल के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सेल के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो अभी हमारा Stop Loss लग चुका है। फिर से हमें पोजीशन पे आना है और आप यहाँ पर देख सकते हो सेवेंटी फाइव रुपीज़ का हमारा Stop Loss लग चुका है। जब भी ये अमाउंट सेवेंटी फाइव आएगा तो हमारा Stop Loss हिट हो जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं अभी हमारा Stop Loss हिट हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हो मुझे नोटिफिकेशन भी आ चुका है। तो बैक आके आपको दिखाता हूँ। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो हमारा Stop Loss हिट हो चुका है और हमें यहाँ पर सेवेंटी टू रुपीज़ का लॉस हो चुका है।